तो बच्चो देखिए, आज हम Letters के बारे में डिसकस करते हैं Letters देखिए, दो तऱा के होते हैं परसनल और इंफ़र्मल एटर्व टाइप होते हैं कि किस पर्माट होता है बच्चो लिखने का ऐफिष्ल एटर वो ये होता है सैंडर पहीं जो आप भेज रहे हैं मतंब आप जो सैंडर हैं भेजने वाले का एड्रेस देट Receiver किसको भेज रहे है Receiver Receiver Designation उसका जो पता है Address है जो भी Subject है Reference Salutation होता है और क्या है इसकी Body जो की आप material लिखना चाहते हो Complimentary Close and signature अब देखी जो format of Personal और Informal जो letters होते है उनका क्या होता है Sender Address आएगा यहाँ Date और यहाँ Salutation यहाँ पर Body जो भी आप लिखना चाहते है material अंदर फिर Complimentary Close and Subscription Signature चीक है आप देखी हम एक Formal letter का बच्चो Example देख लेखे है देखी जैसे Formal letter है तो आप सबसे पहले क्या लिखेंगे Suppose that आपका ये एक letter है Write a letter to your friend inviting her to your birthday आप अपने birthday पे अपने friend को invite करना चाहते हो तो आप कैसे invite करोगे सबसे पहले तो आपका address आएगा यहाँ पर Vijay Nagar Road लखनव ठीक है अगर यहाँ का है तो बरेली आप लिखेंगे फिर यहाँ पर date आएगी यहाँ पर आप जिसको भी आप भेजना चाहते हो ठीक है फिर address आजाएगा Dear Asha As you read मतलब वहाँ पर उनका नाम आएगा जिसको भी आप भेज रहे हो As you read now जैसा कि आपने अभी पढ़ा The day after tomorrow Day after tomorrow होता है कल कल के बाद जो आता है परसो परसो मैं एक पाटी ओगनाइस कर रहे हूं अपने दोस्तों के साथ On this occasion The party start at 5 p.m जो पाटी है वो 5 बजे शुरू हो जाएगी There will be some events कुछ events होंगे वहाँ पर Games होंगी Dinner के बाद I will feel very happy मैं बहुत ही खुशी महसूस करूंगी If you will join us अगर तुम हमें जॉइन करती हो अगर तुम यहाँ पर आती हो और हमें जॉइन करती हो To the party My father can drop you home मेरे पिताजी जो है वो तुमें डॉप कर देंगे घर After the party is over जब party over हो जाएगी Looking forward to seeing you तुम्हारे इंतिजार में At the party Yours Affectionately Sarlah ठीक है जैसे कि आप अपने friend को birthday party पे आप invite करना चाहते हो Format देखी बच्चो एक sequence में चलता है ठीक है आप यहाँ से start करते हैं और इस portion से और यहीं से start करते हैं यहाँ पर यहाँ पर subject आ जाएगा अगर आप कुछ लिखना चाहते हो यहाँ पर तो एक और example हम इसका देख लेते हैं देखी You have not seen your friend Sunita or stolen her for a long time spoken to her for a long time write a letter her telling her about what you have been asked her now how she is and what she has been up to recently यह भी देखी बच्चो format जो है वो बिलकुल कैसा है same है देखी यहाँ पर address आ गया यहाँ पर date आ गई फिर जो आप जो रिसीवर है उनका नाम आ गया चीक है यहाँ पर आपकी body means to say यह material हो गया ठीक है बच्चो तो देखी यह होता है आपकी जो letters है वो उसका format ठीक है तो बच्चो देखी अभी जो हमने यह करा है letter write a letter to your friend inviting her to your body यह आपको न सिर्फ लिखना है अपनी copy में बलकि याद भी करना है ठीक है बच्चो यह देखी यह है आपका पूरा letter इसको आप चाहें तो लिख लें बच्चो चाहें तो लिख लें बच्चो